कमल हासन निकट भविश्य में न केवल एक अभिनेता के रूप में बलकि एक निर्माता के रूप में भी कई रोमाचक परियोजनाओं का हिस्सा बनने जा रही है। एक अभिनेता और निर्माता के रूप में अपनी भूमिकाओं के बीच कमल ने एक और भूमिका एक संपादत की भूमिका निभाने की सूचना दी है। एसी अफवाँ है कि कमल हासन अपनी आगामी फिल्म एश शंकर निर्देशित इंडियन दो के संपादन में मदद कर रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इंडियन दो की लंबाई अब लगभग पाँच गंते हैं। इसलिए फिल्म के निर्माताओं ने कथित तौर पर फिल्म को दो भागों में बदलने का निर्णे लिया। इंडियन दो पहले से ही इंडियन का सीक्वल है जो 1996 में रिलीज हुई थी और इसे भी कमल हासन और एश शंकर के सयोजन के तहद बनाया गया था। यहां फिल्म उसी वर्ष अकादमी पुरसकारों में भारत की आधिकारिक प्रविष्टी भी थी। लेकिन निर्माताओं के विश्वास के विपरीत कमल हासन को नहीं लगता कि फिल्म को दो भागों की आवशकता है। इसलिए अफवाहे संकेत दे रही है कि अभिनेता ने इंडियन दो के लिए संपादत का पच संभाला है और फिल्म की लंबाई कम करने में मदद कर रही है। यहाँ देखना होगा कि निर्माता आखिरकार इंडियन दो की रिलीज के संबन्द में क्या निर्णय लेते हैं। दिन के अंत में यह सब प्रशंसको द्वारा इंडियन दो को दिये जाने वाले स्वागत पर निर्भर करेगा। कमल हासन के अलावा इंडियन दो में रोमान्चक कलाकार हैं जिन में काजल अग्रवार, सिधार्थ, रकुल प्रीत सिंग, प्रिया भवानी शंकर, कालिदास जैराम, गुल्षन ग्रोवर, नेदुमुदी वेनु, विवेक, समुथिरकानी, बॉबी सिम्हा, गुरू सोमसु इंडियन दो पर बोलते समय कमल ने पहले खुलासा किया था कि फिल्म वर्तमान राजनीतिक स्थिती के बारे में बात करेगी। ये भी बताया था कि उन्होंने अपने पॉलिटिकल करियर को ध्यान में रखते हुए इंडियन दो साइन की है। लेकिन लोकेश कनदराज की विक्रम की रिलीस के बाद से कल की 2898 इसली अभिनेता सक्रिय रूप से कई भाशाओं में बैक टू बैट फिल्में साइन कर रही है। कर दो कर दो कर दो दो कर दो के बाद से कर दोस्ति कर दो कि अधने की है।